konark sun temple, जिसे भारत के सबसे रहस्यमयी मंदिरों में से एक माना जाता है। एक्सपर्ट मानते हैं किसी जमाने में इस मंदिर के ऊपरी हिस्से में एक लोडस्टोन नाम का जाइंट मैग्नेट हुआ करता था, जिसे आसपास के शिप्स के कंपास काम नहीं करते थे। ये odisha के पुरी से 35 किलोमीटर दूर konark शहर में है, जिसे राजा नरसिम्हा देव ने सन 1250 एडी में भगवान सूर्यदेव की पूजा के लिए बनाया था। इस मंदिर को बिल्कुल सूर्यदेव की रथ की तरह बनाई गई है, जिसमें दोनों तरफ 12 पहिए और आगे 7 घोड़े मौजूद हैं। इसके 12 पहिए साल के 12 महीने को डिपिक्ट करते हैं और ये एक सन डायल क्लॉक की तरह काम करता है। इसके अलावा सूर्य की पहली किरण सबसे पहले इसके मुख्य द्वार पर पड़ती है। कहते हैं कई विदेशी आक्रमणकारियों ने इसे तबाह करके मूर्तियां और मैग्नेट को ले गए। इसके बाद मंदिर के सारे रास्ते बंद कर दिए गए, जो आज भी इसके कई सारे रहस्यों के साथ बंद पड़ा है। ऐसे ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।